दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि अपने फ़ोन के कॉन्टैक्ट नंबर को google drive पर किस तरह से सेव कर सकते हैं और इसके अलावा अगर आप उनको gmail पर सेव करना चाहते हैं तो उसको किस तरह से कर सकते हैं। अगर आप अपने फ़ोन के सभी कॉन्टैक्ट का बैकअप अपनी google drive पर या gmail ID पर बना लेते हैं तो उसके बाद अगर आपका फ़ोन ख़राब हो जाता है, चोरी हो जाता है या फिर आप दूसरा फ़ोन चेंज कर लेते हैं तो उस कंडीशन में आप उसी gmail ID को लॉगिन करके अपने सभी कॉन्टैक्ट को अपने न्यू फ़ोन में रिस्टोर कर सकते हैं। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं कि किस तरह से gmail पर या google drive पर अपने कॉन्टैक्ट का बैकअप लिया जाता है तो आज के इस वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि अगर आप अपनी google drive पर अपने कॉन्टैक्ट का बैकअप लेना चाहते हैं तो उसको किस तरह से लेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले आपको अपनी google drive को ओपन कर लेना है। चलिए मैं अपनी google drive को यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। google drive को ओपन करेंगे आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पे देखने को मिलता है। अब यहाँ पर आपने जो कुछ भी अपना डाटा अपलोड करके रखा होगा वो आपको यहाँ पे नजर आ जाता है। तो हमें क्या करना होगा कि यहाँ पर आपको लेफ्ट हैंड साइड में जो थ्री डॉट का ऑप्शन मिलता है आपको थ्री डॉट पे चले जाना है। जैसे आप थ्री डॉट पे टैप करते हैं यहाँ पर आपको काफी सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जैसे कि रिसेंट, ऑफलाइन, बिन, बैकअप वगैरह। और फिफ्थ नंबर पर आपको यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन मिलता है। आपको सिंपली सेटिंग वाले ऑप्शन को यहाँ पे ओपन कर लेना। इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको इस तरह से ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं google drive पर हमें 15 GB का स्टोरेज दिया जाता है। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है ऑटो बैकअप फॉर एप्स, इस पर आप टैप करेंगे। इस पर टैप करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर आपको बैकअप now का बटन मिलता है। अगर आप इस पर टैप कर देते हैं तो आपका पूरा बैकअप यहाँ पे हो जाता है। लेकिन यहाँ पर जो एक डिसएडवांटेज है वो ये है दोस्तों कि यहाँ पर आपके सिर्फ ओनली कॉन्टैक्ट का बैकअप नहीं होता। यहाँ पर आपकी एप्लीकेशन की सेटिंग वगैरह, आपके फोटोज वीडियोज वगैरह, आपके SMS, call history, device setting वगैरह और आपके कॉन्टैक्ट वगैरह सभी चीज़ों का यहाँ पे बैकअप हो जाता है। तो इसमें परेशानी ये है दोस्तों कि अगर आप इसको यहाँ पे बैकअप करते हैं तो आपका एक तो टाइम भी बहुत ज़्यादा लगेगा और दूसरा आपका यहाँ पे इंटरनेट बहुत ज़्यादा खर्च होगा। इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप अपने कॉन्टैक्ट का बैकअप यहाँ पे ना लें, क्योंकि अकेले कॉन्टैक्ट का बैकअप आप यहाँ पे नहीं ले सकते। तो अब हमारे पास सेकंड ऑप्शन बचता है दोस्तों gmail account का। तो gmail account पे किस तरह से लेंगे चलिए उसकी बात कर लेते हैं। तो उसके लिए यहाँ पर से आपको अपने कॉन्टैक्ट को ओपन कर लेना है। चलिए अपनी कॉन्टैक्ट लिस्ट को यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। कॉन्टैक्ट लिस्ट को ओपन करने के बाद आपको राइट हैंड साइड में ऊपर की साइड जो थ्री डॉट मिलता है आपको थ्री डॉट पर टैप करना है। थ्री डॉट पर टैप करेंगे आपको यहाँ पर फर्स्ट में इंपोर्ट एक्सपोर्ट का ऑप्शन मिलता है और सेकंड में आपको सेटिंग का ऑप्शन मिलता है। तो आपको फर्स्ट वाले ऑप्शन पे चले जाना है इंपोर्ट एक्सपोर्ट कॉन्टैक्ट पे। इस पर टैप करेंगे तो आपको सबसे पहले यहाँ पर देख लेना है कि आपको इंपोर्ट कहाँ से करना है। यानी कि अगर आपके फोन स्टोरेज में आपके कॉन्टैक्ट है तो आप यहाँ से इंपोर्ट कर सकते हैं, अगर आपकी सिम 1 में कॉन्टैक्ट है तो आप यहाँ से इंपोर्ट कर सकते हैं और अगर सिम 2 में है तो यहाँ से इंपोर्ट कर सकते हैं। तो सपोज कीजिए कि मैं अपने सिम 1 के कॉन्टैक्ट को इंपोर्ट करना चाहता हूँ तो मैं सिम 1 पर टैप करूँगा और इसके बाद में जैसे आप इस पर टैप करेंगे तो अभी आपसे पूछ रहा है कि आप कॉन्टैक्ट को कहाँ पर इंपोर्ट करना चाहते हैं, कि किस gmail ID पर करना चाहते हैं। तो आपके फ़ोन में जितनी भी gmail ID आपने यहाँ पर लॉगिन करके रखूंगी उनकी लिस्ट आपको इस तरह से शो हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरी तीनों gmail ID यहाँ पे शो हो रही है। तो इसमें से आपको उस gmail ID को सिलेक्ट कर लेना है जिसमें कि आप सभी कॉन्टैक्ट का बैकअप लेना चाहते हैं। तो जैसे कि चलिए मैं यहाँ पे फर्स्ट वाली को ही सिलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे आप इस पर सिलेक्ट करते हैं तो आपके पूरे कॉन्टैक्ट इस तरह से ओपन हो जाते हैं। अब अगर आपने ऑल कॉन्टैक्ट का बैकअप लेना चाहते हैं तो यहाँ से ऑल सिलेक्ट कर लीजिए, और अगर आप ऑल कॉन्टैक्ट का बैकअप नहीं लेना चाहते, सिर्फ कुछ कॉन्टैक्ट का बैकअप लेना चाहते हैं तो जिस जिस कॉन्टैक्ट का आपको बैकअप चाहिए आपको इस तरह से उन कॉन्टैक्ट को सिलेक्ट कर लेना है।
और उसके बाद नीचे की साइड आपको एक डिलीट का बटन मिलता है और एक इंपोर्ट का मिलता है। आपको सिंपली इंपोर्ट पर टैप कर देना है। जैसे आप इंपोर्ट पर टैप करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे कॉन्टैक्ट यहाँ पे इंपोर्ट होना स्टार्ट हो चुके हैं। और लीजिए दोस्तों, पर हमारे पूरे कॉन्टैक्ट यहाँ पे इंपोर्ट हो चुके हैं। तो इस तरह से दोस्तों अगर आप भी अपने फ़ोन के अपनी सिम के सभी कॉन्टैक्ट का बैकअप आप लेना चाहते हैं अपनी गूगल ड्राइव पर या फिर अपने जीमेल अकाउंट पर, तो इस प्रोसेस से बहुत ही आसानी से ले सकते हैं। उसके बाद अगर आपका फ़ोन चोरी हो जाता है, खो जाता है या आप उसको सेल कर देते हैं और आप दूसरे फ़ोन में अपनी सिम डाल लेते हैं, तो आप वहाँ पर इसी जीमेल आईडी को लॉगिन करके और अपने सभी कॉन्टैक्ट को अपने न्यू फोन में यानी कि न्यू डिवाइस में तो दोस्तों अगर आपको आज की जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा।
रिस्टोर कर सकते हैं।
और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले से वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।